कर बात करनी चाहिए तथा तर्क वितर्क के द्वारा गुर्देव को जीत लेने पर विक्षमा प्रार्थना करें अन्य था निर्जल स्थान में ब्रभलो राक्षस हो जाता है गुर्देव तो अपने जैसा बनाते हैं और फिर उससे लड़ते हुए लड़ते हैं कैसे जैसे विश्म पिता मैंने तयार कर दिया था अर्जन दुरियोदर को चलो अब मैं देखूंगा वल्लो मापएते कि कितनी ताकत आई है क्या है शस्त्र की प्रतिसफर्धा पैदा करने के लिए और जीतेगा कि नहीं विजय प्राप्त कराने के लिए उसको पारंगत करना था निद्धर से पराजित हो ओु कोई भी अच्छा गुरु, सद गुरु क्या होयगा रिफ जिया सोचेगा कि मेरा बच्स, मेरा बूत्र, मेरा शिक्र मेरे से बी उंच्या मने अगल इच्छे पराजयम पराजित होनcano चाता है लेकि अभ्मानिस्तनी क्या होना चाता है? पराजित, यान्य समागम सुचरितानी, तानी त्वयवपास्यानी, नोईतरानी, उपनिशत का वतन है, कि जो भी मेरे सुदर्ड त्वयवपास्यानी, नोईतरानी, जो अन्य तुझे नहीं करने होनी है, भगवान शेटें जहर पी लिया, तो हम भी बिने लगे? नहीं भी सकते, उनमें ताकत है हो, कर्तो-मगर्दों की ताकत वाले हैं, भगवान प्रिष्णे गुवर्धन पर्वत उठा लिया, हम नहीं कर सकते, भगवान प्रिष्णे एतनी गोफी आंजोना मंजोना बनगे, एक एक गोफी, एक प्रिष्णे, हम नहीं कर सकते, एक को भ निभाना मुश्कील होता है, तो इसलिए उनकी वाणी को मानना है, नेकि उनकी चरिक्र को देखके, जितनी आवश्चिकता है, उनकी आदर्श को ग्रहन करना है। गुर्देव को जीत लेने पर भी क्षमा प्रांथना करे अन्यता निर्जल स्काने, ब्रह्म राक्षस इतना अवड़ी उपादी मिल जाएगी, ब्रह्म राक्षस हो जाएगा। गुर्देव से यदि हम कोई बाद भी बाद कर रहे हैं और हम सही हैं, गुर्देव तो हो सकता है कि हमारी परिक्षा ने रहे हो गलत बोलके भी, हमें बतानी चलता है कि हमसे गलती भी हो सकती है, और खुद गलती करके हमें देख रहे हो, बहुत बयांकर होती है स्थिति, उससे मैं अपने को समालना इसलिए गूर्देवित्ग गुरु मेरी जवा से निकल कुरु गुरु है मुने बृर पटने गवाबी गुर्ड बृर वाघ्षाई कि तो याली देर अरुक्राणी कर रत्यूया द्वाबी गूरुर रख्षरिसर्वदा तो उस शाप से काल और प्रत्यू के भैसे भी गुरुदेव सदा रख्षा करते हैं इसलिए गुरुदेव सर्व उच्रेश्ट है, सर्व उच्छे उच्छे है बश् 위에 गुरुदेव सर्व इस कहरा राझी उच्छे आच्छे हैं बश्क्राइब गुरुदेव समर्थे रहे थैं, नोनि समर्थे रहे थैं गुरुद का श्याप लगने से श्याय हो जाती हैं इसमें श्याय नहीं ही कि जितनी भी देवतागर पित्री यक्षे किंणर है इन सब के अधिशाम कर जाएंगे आपस में हम एक दूसरे को शाम देदें पर फिर भैवित होते रहें फिर कौन चुड़ाते हैं स्वेव सद्गुरु सत्ता ही चुड़ाती है एक कथा सुना आपने श्रबाताजी का राजा कौन होई वो स्वास्तिक राजा स्वास्तिक अब फिर सुना नहीं तो उसमें गुरु नाम गुरु से बढ़के नाम से बड़ा राम का नाम उसमें होता है गुरु का मतुदु मंत्राजम्हम्देवी गुरु रित्यक्रत्वया Whitya शुतिवेदानत वाक्यानुं। गुरु स्वाक्षात पर arg्डव् त्यों। आएे दिवी, शुति और वेदानत वाक्या में गुरु यह दो आक्षर मंत्र राज है। गुरु साप्षात परंपद है, गुरु क्या है? साप्षात परंपद है, गुकार गुणों से अतीत है, गुकार रुप से रहित है, जो गुणों से अतीत और रूप रही थे वह गुरु कहलता है। गुण क्या है? सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। इसलिए उसको निर्गुण कहा गया। और हम कैसे हैं? हम तो गुण सही थे। हमारे अंदर कभी सतोगुण आयाते हैं, कभी रुजोगुण आयाते हैं और कभी थमोगुण। तो जब हम योग साध्रा करेंगे, योग आसन करेंगे, हमारे मल दूर होते चले जाएंगे, ये गुरु सिखाते हैं योग द्वारा। योग की क्यो आवशिक्त है? क्यो गुरु की आवशिक्त है? और गुरु कैसा हो? जो संपोर्ण ज्यान वाला हो, एक गणित का अध्यापर होता है, एक इंगलिश का, एक संगीत का, और गुरु वो तो अलग-अलग हो गया, लेकिन एक गुरु सदगुरु ऐसा है, कि जो गणित अगरे जी सब कुछ जानता है, एक तो देवी देवता जो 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 ज निर्गुने, जगुनों से आती और रूप रही थे, वह गुरु कहलत है, रूप शिमाराजी महार गुर्देव ऐसे बताते न कि इसको नहीं कहते गुरु, गुरु वो सद्गुरु सब्ता है। जो केवल गुरु के सेवक हैं, वही सन्यासी कहलते हैं, अन्य केवल सन्यासी के वेशधारी हैं, यदि गुरु की सेवा नहीं करते हैं। क्या कहा उसने, क्या क्या दिया है, लगभा हो जाएगा। हरी को तजू नहीं गुरु को विसारू। गुरु के सम में हरी ना निहायो। हरी ने दिया ये तन जग माही, ये तन विश की बेलगी, गुरु अमृत की खां। शीष दिये, जो गुरु मिले, तो भी सस्ता आजा। सहजो भाई ने कह दिया कि हरी को छोड़ दूगी मैं। गुरु चरणदास ने उसको क्या दिया कि दीक्षा दे दी। पर उसने साधना करने लगी, एक दिन उसके मन में आया कि जो गुरु देव ने मुझे साधना कराई है, मैं उसकी सिद्धी प्राप्त करके देखू, कि जो मैं चाऊंगी वो हो जाएगा क्या। वो पूजा करने बैटगी, तो आसन विछा रखा था गुरु देव के लिए। गुरु देव तो आने में देन लगाई, बगवान प्रिष्णा आगे खड़े हो गए। और जब खड़े हो गए, तो उसने क्या करा। अलग खड़ा कर दिया। और गुरु देव आए, तो उनके लिए गया दिया। बगवान पिष्णा कहने लगे, आरी जी आगे माँ पे, तो हरी को तजू में गुरु ना विशाओ। सहजो ऐसो दामना अखंट क्या गुला वज़े आर्थिवे। सहजो ऐसो दामना शकल अंड़ प्रग्मांड सब परवत्स्याई करूं और सम्रु जाए। ऐसे है गुरु तत्तु। गुरु प्रशादेना अप्रसादेना अप्रसादना रामो इलभ्यते अनेन गुरु मार्गेना यंतर ज्यानं प्रवर्दते। गुरु देती गुरु किरुफा के प्रसाद से अपनी आत्रमा आनन्दश्वरोगां को प्रव्त होती है। इस मार्ग से अन्तर्ज्यान उद्य खोता है। ये गुर्देव की कृपा प्रसाद जब तक नहीं होगा, कृपा का प्रसाद, यदि प्रसाद कहते है कि इसको प्रसादस्तु प्रसन्नता, गुर्देव न जाने कौन से गुण पर सया निद्री जी जाते है, उनको पता नहीं चलता है कि हम कितना भी कुछ भी कर्म करते रहे और अचानक हम सोचते हैं कि हम तो सब अच्छा काम कर रहें। लेकिन वो किसमें प्रसन्न होंगे, गुर्देव किस बात में प्रसन्न होंगे, यह हमें नहीं कता है। और कम हमें वो कृपा कर देंगे, कम क्या शक्ति देंगे, यह वो ही जानते हैं। तो उसके लिए में प्रयास करते रहना चाहिए। उस आनंद की प्रांति कौन कराते हैं। बुगुजेव। आ ब्रह्मेस्तंब परियंतंद प्रमात्म स्वरोपिणद। स्थावरं जंगं हम्चयवाद। अड़वामी जगन्मयाद। प्रख्मा से छोटे पोदे प्रियंद परमात्व के स्वरूप है जगन में इस्थावर और जंग भरमात्म को प्रणाम करता है सब जगे कड़ कड़ में क्या है? गुर्देव सद्गुरु सत्ता गुराद माने वन्दे अंसचिदाननम बजे अंसचिनानम बेडातीतं जगतGurum निद्यम पूर Nun निराकारं निर्गुरं सवात्मसमशितं सचिदाननद स्वरुप भेद कड़ सतीत निद्य कोड आकार रहित गुल रहित स्वात्मा में स्थित जगत गुरुती में बंदना करताः सत्चित आनन्द शुरूप है बग्वान, सत माने सत्ता, सत्गुरु, सत्ता विध्यमान है, हम यह कुछ लोग मानते हैं, कम्मिने शुरूप होते हैं, वो बगवान को ही नहीं मानते हैं, करम ही पूझा है हूँके बिना उसके उस पर्मात्मा के इश्वर जीव, प्रकृति तीन मानते हैं वैदिक दरून को मानने वाले आरे समाजी लेकिन योग दर्शन और सांखे दर्शन में क्या मना गया है जीव, जीवात्मा और पर्मात्मा कोई अध्वात्वध यह है कि शंकराचारे जी को मानने वाले, वो क्या कहते हैं, यह ब्रहुम कृछा है, ब्रहुम सथया है और सब विथ्ट्छा है। लेकिन मिथ्या नहीं है, इस मिथ्या महीं है, दोव के खोलाते हैं, और यदि इस मिथ्या तत्व को समझ लिया, पुरुष और प्रकृति को समझ लिया, पुरुष और प्रकृति के ग्रंथी को भेदन हो गया, विद्यते इरदे ग्रंथी, चिद्यनते सर्वसंशया, छीनते के लिचाह से करमाणी तसमिन दिश्टे परावरे उस परासपर की दर्शन कौन कराता है वो सदगुर गला सकती है कि जीवादम का लक्षन क्या है एश्वर का लक्षन क्या है यह कौन कराईबा को सदगुरु सथ्टा हुब अप संब देशैर है ने गहित container हुगा पर ऐसे अत्यत्य परे ध्यान करने होगे निध्यानन्द करने वाले प्रदय आकाश के मत्याइस्थित्, शुद्ध स्पटिक मणी के समान काहती वाले। कैसे है गुर्देव शुद्ध स्पटिक वहां पे शिवलिंग है मैंने गुरुक्षेत्र में वहां जारा मिद्यपीट में स्पटिक मणी का भगवाय शिवलिंग का है तो क्या है उसमें इतना भी बनी है निशाद चिन न कोई दूसरा स्पटिक आर पार दिखाई देने वाल तो सद्गुरु कैसा है शुद्ध निर्मल सत्ता और हमारी क्या है मलावरण से ढके हुए है वो कैसे ढका हुए परमादमा मलावरण से उस मलावरण को कैसे दूर करेंगे काम क्रोध लोग मों ये वला के आवरण है और शरीर का कफ बादवित कफ दोश है ये योगासनों स कैसे दूर होंगे, सद्गुरु सत्ता की आग्या से, और मंत्र जाप से, तब ही तो रिदय की ग्रंथी का भेदन होगा, और सच्चा ज्यान, विद्यते रिदय ग्रंथी, छिद्यंते सर्व शंशया, फिर संशया नहीं रहेगा, कि गुर्दे वैसे तो नहीं कर रहे, इसका इसका ये है, हम संशया आत्मा बने रते हैं, और संशया आत्मा विनशयती, द्रण निश्चयी जो होगा, द्रण संकल्भी जो होगा, वही उस पत्त को पा सकता है, इसलिए अठ योग का अधिकारी हल कोई नहीं बनता है, हम लोग को किस माध्यम से ले जा रहे हैं, सहज य सांक्ययोग, कर्वयोग, भक्तियोग, ज्यानयोग, सभी कुछ दिया जा रहे है इस दरबाट से, सिद्धक्रपा है, शक्तिपार्थ स्पटिक प्रतिमारूपम प्रिष्यतेदरपणियता, इधात्मानम चिताकारं, आनंदम्सोअ मित्य ना जिस प्रकार स्पटिक मणी प्रतिमारूप से दरब में दिखाई देती है, उसी आत्मा चेतनाकार में आनंद स्वरूप में। केवल आनन्द आनन्द, आनन्द रसो वईसा, रसम जेवायम लगवा आनन्द भवती, हर मनुष्य चाता है, बोजन में भी जिप्वा में स्वाद, बोलने में भी स्वाद लेने लगता है, सुनने में भी स्वाद लेता है, हर समय हम रस रस क्रहड करने चाते हैं, लेकिन वो इतना उतना मिलता है, चनिक, उस चनिक सुफ को ही हम समझ लेते हैं, यही सब कुछ है बस, फिर उसको बार बार पाने की कोशिश करते हैं, और वो आनंद कैसा है, वो शाष्वत नित्य हमेशा रहने होला, उस आनंद को क्या के रहे, परमात्मा, वो मैं आनंद हूँ, बजन है एक लेड़, एक लेड़, एक लेड़, एक लेड़, ओम अपामाध्ये तस्थिवासं, त्रिष्ण विदा जरितारं, मृड़ा सुक्षत्रा मृड़ा, आनंद स्रोत बेहरा पर, तु दास है, अच रच ये जल मी रह के भी मचली को प्यास है, तो इस प्यास तो लगी रहनी चाहिए, जब तक मिले लेकिन खाली प्यास से ही बैठे रहे, ना पानी पीने का प्रयास करें, ना कुएं तक जाएंगे, तो कैसे प्राप्ति होगी, वैसे तो गुर्देव हमारे माताजी बोलते ही है, होंगे दयार तो देंगे, गुलाएंगे, और लेने क्या जाओगे, देंगे घर आएंगे, तो ऐसे करना भी है, करना और नाला है करन, ऐसी प्रुपा करेंगे? देने वाले तो बैटे है, मारा जिखेरे थे, मैं तो कडची बनके बैठा हुआ हूँ। प्रभजी का कड़ा अगरा रखा है, रबा का, पर लेने वाला कोई नी मिलता है, बांडे विले परचोंदे मिले, बर्तन मिल रहे हैं, लेकिन फुटे बर्तन मिल रहे हैं, मैं उपर से डालता हूँ, नीचे निकलता रहता है, बली दिला किसको दो? जाय देजिन मात्रम्रई पत्रस्पुरति भावो यहाँ अश्यदत्कधयम्यहाँ जेतन स्वरुप अंगोष्थ मात्रपुरुष को प्रदे में ध्यान करने से जो भाव भुरता है देखो उसको मैं कहता हूँ अगोचरम तथा अगम्याँ रूप नामा दिवर्जितम शब्दन तु जादियाँ अभावो प्रह्म पार्वति इंद्रियों का अविशय अगफित रूप नामादि से रहित शब्द रहित व भ्रह्म का सुभाव जाने अर्थात मन का निर्विकार मौन भाव ही ब्रह्म है जब उसमें पूर्ण डूब जाते हैं जब सद्गुरु सत्ता का पूरा ज्ञान हो जाएगा तो फिर कुछ भी कहने की यतो बाचा निवर्तंते तद्धाम परमम पदम जहां पे गाणी मौन हो जाती है उसके आनंद में हम पो जाते हैं तो अब यह पात्रता बनानी है क्या गया रहा है पुर्देव कि हम तो लिए बैटे लेने वाले बनो तो लेने वाले भी वही बनाएगे वरा में प्रयास करना होगा यथा दे सभावेना करपोर कुंकुमादी के अपने अपने सभाव शीतोष्णादी है उसी प्रकार ब्रह्मा का शाश्वतता ही सभाव है वेदों को विदेशी लोग यहां आकर ले गए और उन्होंने क्या कहा दिया कि गडरियों के गीत है तो जो स्वेम सद्गुरु सब्ता से